Q 3 question number 32 आपकी सामने स्में क्या दिया है आप mixture कंटेन् B म्घेन वाइन वाटर in ratio 3 डेखर म्घेन Κर्प्र मीं वाइन वाइन एंड वाटर का रेशू दिया है जाने و 3 2 छों युल राई भी इसके बाद मिक्षड कंटेन सो देट दा रिजल्टिंग में इक्वल कॉंटिटी एक्वल कॉंटिटी का मतलब क्या वन रेशो बन ठीक है अभी इस लाइन को भूल जाते हैं अपन कि अपन से बूला थ्री लीटर मिक्ष करना है किसका किसमें वो छोड़ो ठीक है पहले अपन कंसंट्रेट करते हैं कि किस किया सब्सक्रिया तो यहां से लिए अपनने 3 unit कित यूनिट पर टोटल अपन इतिए का मक्रें करने का तोड़ा सा hijo 2-5 करते यहां के तो यह यहां पर करेंगे यह 5 है और यह 2 यह 15 मल्टिप्लाय किया हो Uganda 43 54 उन्याइभ 25 मmm शेट यहां यह भाइं दूसरे में यह नहीं फिद्फ करेंगे रगा रगएaufenल का है यह अपनेанаगा occupancy का और यहां से आ रहा है कि था 5 और 4 9 टीकर 5 ratio 9 अपना मिक्स करना आए 5 ratio 9 में लेकिन अपन से क्या बूला आपन से तो कुछ और बोल दिया उन्हें बोल दिया कि 3 liter of the former former कमतलब हो था पहले वाला लेटर का बाद बाला पहले वाला मतलब ये इसका 3-5 यहां बना है तो 3 लीटर मिक्स करना है तो क्या करें यह 3 लीटर बनाना पड़ेगा यह 3 लीटर बनाया five है उस five कोपन में पहुचा और यहां नाइन थे इस से multiply कर दिया ठीक है तो नया रेशू क्या बन जाएगा अपना यह 3 लीटर आ गया और यह आगया 27 वाइफ फाइब लीटर तो यह आधी तीन लीटर पहले वाले का मिक्स किया जाता है तो दूसरे वाले का 27 बटे 5 लीटर या फिर 5 इस्टू 2 वाइ 5 लीटर मिक्स करना पड़ेगा ठीक है